Subscribe कीजिए Technical i Channel को और दबाइए बेल आइकन को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Technical i पे। तो दोस्तों, अगर आप भी फ़ोन में, अगर आपके फ़ोन में TikTok है, अगर TikTok यूज़ करते हो, देखना पसंद करते हो, तो दोस्तों आपको मैं आज एक ऐसे ट्रिक्स के बारे में बताने वाला हूं जिसे आप जानोगे तो कहोगे काश पहले पता होता। तो ये ट्रिक कौन सा है दोस्तों और क्या काम है इसका, ये बहुत ही कमाल का ट्रिक है। अगर इसे आप जानोगे तो आप खुशी से झूम उठोगे, क्योंकि दोस्तों बहुत ही कमाल का ट्रिक है और इसे नाइन्टी नाइन परसेंट TikTok यूज़ करने वाले नहीं जानते हैं। तो ये कौन सा ट्रिक्स है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी हम देंगे दोस्तों, तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे Channel को Subscribe ज़रूर करना और दोस्तों कमेंट भी कर देना। तो सबसे पहले दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे Channel को Subscribe नहीं किया तो यहाँ पर देख सकते हो कि लाल कलर का Subscribe लिखा है, उस पर आपको Click कर देना है और उसके बगल में बेल घंटी छपी हुई है, उस पर आपको Click करके ऑल नोटिफिकेशन कर देना। उसके बाद वीडियो को दोस्तों यहाँ पे लाइक कर देना है और यहाँ पे कोई एक अच्छा सा आपको कमेंट भी कर देना है। और उसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं TikTok की वो कौन सी खुफिया ट्रिक है जिसके बारे में कोई नहीं जानता। 99% लोग इस ट्रिक को नहीं जानते और ना ही फॉलो करते, क्योंकि दोस्तों इसको मैंने अपने ही दोस्तों में इससे पूछा और जानकारी हासिल की तो उन लोग को भी इस ट्रिक के बारे में नहीं पता था। तो इसी ट्रिक के बारे में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों ये ट्रिक जो दोस्तों TikTok का है, इसको आपको कैसे इनेबल करना है और क्या करना है, इसको जानने के लिए आपको अपने फ़ोन के स्क्रीन पे आना पड़ेगा और आपके फ़ोन में अगर TikTok है तो यहाँ पे आपको TikTok पे Click करना है। Click करने के बाद दोस्तों TikTok पे जैसे ही Click करोगे तो यहाँ पे आपके कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे होम के यहाँ पे देख सकते हो होम है और उसके इस साइड में यहाँ पे इस साइड में देखोगे तो मी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मी पे Click करना है। मी पे Click करने के बाद अगर आप अपना अकाउंट से लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। अगर उसके बाद दोस्तों अब उस ट्रिक के बारे में बताता हूँ कि कौन सा ट्रिक है और क्या यूज़ करना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट ऊपर देख सकते हो दिखाई दे रहा है, इस पर आपको Click करना पड़ेगा। ये थ्री डॉट है, इस पर आपको Click करना पड़ेगा। इस पर Click करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको डाटा सेवर का ऑप्शन दिखाई देगा। तो ये डाटा सेवर क्या काम करता है इसके बारे में दोस्तों किसी को पता नहीं है, 99% लोगों को नहीं पता है, क्योंकि TikTok का ये जो अभी हाल ही में जल्दी में ये जो अपडेट आया है ये आया है। तो ये दोस्तों TikTok का है डाटा सेवर, यहाँ पे देख सकते हो ये डाटा सेवर जो है यहाँ पे बंद है। तो इसको बंद करने और चालू करने के क्या फ़ायदे, तो इसको पहले दोस्तों मैं इनेबल कर देता हूँ। यहाँ पे इनेबल करने के बाद ये ग्रीन हो गया है। तो इसके फ़ायदे दोस्तों ये हैं कि अगर आप TikTok यूज़ करते हो, अगर इस सेटिंग को बंद करके रखते हो तो अगर आप एक दो घंटा TikTok देख लेते हो तो आपका सारा डाटा ख़त्म हो जाता है। लेकिन दोस्तों इस सेटिंग को अगर आप इस डाटा सेवर को ऑन करके रखते हो तो आप पूरा दिन TikTok देखिए, आपका एक डेढ़ जीबी डाटा ख़त्म नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। क्योंकि दोस्तों इसको ऑन कर देने से आपका जो एक्स्ट्रा डाटा खर्च होता था TikTok पे हाई क्वालिटी की वीडियो चलती थी, वो अब नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आपका डाटा ये सेव करेगा और आपका डाटा बचाएगा। तो यहाँ से इस सेटिंग को ऑन करने से यही फ़ायदा है दोस्तों कि आपका डाटा जो है ख़त्म नहीं होगा। आप पूरा दिन TikTok देखिए, डेढ़ जी बी डाटा एक जी बी डाटा में तो आपका TikTok से देखने से डाटा ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि पहले दोस्तों ये ख़त्म हो जाता था एक डेढ़ एक दो घंटा देखने पर ही। तो ये था दोस्तों TikTok का सबसे सीक्रेट और खुफिया राज, जिसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते थे। तो अगर आपको एक वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपको इसके बारे में पता था कि नहीं पता था ये भी आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, ताकि हमें भी पता चले कितने परसेंट लोगों को इसकी जानकारी थी या नहीं। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ गई होगी, तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।